गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है 6 मार्च और बात करने वाले हैं 6 मार्च 2019 से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बने उन सभी के बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। आपको Diagram के माध्यम से मैं हर एक क्वेश्चन समझाऊंगा ताकि आपको लंबे समय तक वो क्वेश्चन है वो आसानी से याद रहेगा। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना, लाइक करके मोटिवेट करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि सभी को अपनी स्टडी के अंतर्गत बेनिफिट मिल सके। तो देखिए आज का लेसन अपन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपको दे रखा है, असम के धुबरी के अंतर्गत B O L D Q I T परियोजना का उद्घाटन किसने किया है? देखिए B O L D Q I T का मतलब क्या होता है पहले आप सुन लीजिए। बी ओ एल डी का मतलब होता है बॉर्डर इलेक्ट्रॉनिकली डोमिनेटेड और क्यू आर टी इंटरप्शन टेक्निक। ये जो परियोजना है इसका उद्घाटन गृह मंत्री जो राजनाथ सिंह हैं उनके द्वारा किया गया है। भारत बांग्लादेश की जो सीमा है उसके ऊपर इस परियोजना का उद्घाटन किया गया है। बांग्लादेश के साथ में चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की लंबी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसकी सुरक्षा के लिए बीएसएफ सीमा सुरक्षा बल है वो उत्तरदायी है। जनवरी 2018 के अंतर्गत बीएसएफ के सूचना और प्रौद्योगिकी विभाग ने सविस्तार एकीकृत सीमा प्रबंध प्रणाली के तहत B O L D Q I T वो परियोजना है इसका उद्घाटन किया था। विभिन्न निर्माताओं और आपूर्तिकर्ताओं के तकनीकी सहयोग के साथ में इसी रिकॉर्ड को समय के अंतर्गत पूरा किया था। तो राजनाथ सिंह हैं उन्होंने इसका परियोजना का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, गुजरात ने प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? तो देखिए ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के गांधीनगर के अंतर्गत प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत की है। असंगठित क्षेत्र के श्रमिक और मजदूरों के लिए इस राष्ट्रीय पेंशन की योजना है उसकी घोषणा इस वर्ष फरवरी के अंतरिम बजट के अंतर्गत की गई थी। इस योजना के तहत जो असंगठित क्षेत्र है उसको 60 वर्ष की आयु से जो अधिक श्रमिक हैं उनको तीन हजार रुपये की मासिक पेंशन प्रदान की जाएगी। इस योजना से असंगठित क्षेत्र के 10 करोड़ श्रमिकों को लाभ मिलेगा। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन असंगठित क्षेत्र के न्यूनतम 18 वर्ष की आयु से लेकर अधिकतम 40 वर्ष की आयु के गरीब मजदूरों के लिए भारत सरकार के द्वारा वर्ष 2019 के अंतर्गत इस योजना को शुरू किया गया है। इस योजना से लाभ लेने के लिए श्रमिक को पचपन रुपये मासिक यानी 18 वर्ष की आयु के लिए बात हो रही है, पचपन रुपये मासिक का योगदान करना होगा और यह आयु के आधार के ऊपर अलग-अलग होता है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका योजना का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट आपको देखा है, दो देशों जो कि पैराग्वे और कोस्टा रिका नाम के जो देश हैं उसके दौरे के ऊपर भारत देश के राजनेता में से कौन से राजनेता हैं जो रवाना हुए हैं? तो देखिए उपराष्ट्रपति हैं, नाम इनका है वेंकैया नायडू, एम वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति दो देशों जिसमें पैराग्वे और कोस्टा रिका के साथ में रवाना हुए हैं। उपराष्ट्रपति जो एम वेंकैया नायडू हैं वो एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल के साथ में रवाना हुए हैं, जिसमें पर्यटन राज्य मंत्री जो के जे अल्फोंस हैं, इसके अलावा संसद के सदस्य और वरिष्ठ सरकारी अधिकारी सहित एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल के साथ में पैराग्वे और कोस्टा रिका की यात्रा के ऊपर एम वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति है वो रवाना हुए हैं। यह भारत से दो लैटिन अमेरिकी देशों की पहली उच्च स्तरीय यात्रा है। श्री नायडू भारत पेराग्वे व्यापार मंच को संबोधित करेंगे और पेराग्वे में भारतीय जो प्रवासी हैं उससे बातचीत करने का कार्य करेंगे। तो एम वेंकैया नायडू क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, एक हज़ार करोड़ की एनटीपीएल बिजली परियोजना राष्ट्र को किसने समर्पित की है? तो देखिए एनटीपीएल का नाम क्या होता है आपको पता होना चाहिए। एनटीपीएल का मतलब होता है नेवली तमिलनाडु पावर लिमिटेड और इस परियोजना को राष्ट्र को समर्पित करने का कार्य कोयला मंत्री जो पीयूष गोयल हैं उनके द्वारा किया गया है। कोयला मंत्री पीयूष गोयल ने एनटीपीएल की एक हज़ार मेगावाट की थर्मल पावर परियोजना और तमिलनाडु में एनएलसी इंडिया लिमिटेड की डेढ़ सौ मेगावाट की जो सौर ऊर्जा परियोजना है वो राष्ट्र को समर्पित की गई है। तो पीयूष गोयल क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, किसके द्वारा अपना स्वयं का डिजिटल पेमेंट गेटवे जो I R C T C I पे लॉन्च किया है? तो देखिए I R C T C के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। I R C T C की फुल फॉर्म होती है भारतीय Railway खानपान और पर्यटन निगम। ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर होगा। इसी के द्वारा अपना स्वयं का डिजिटल पेमेंट गेटवे जिसका नाम है I R C T C I पे ये लॉन्च किया गया है। I R C T C I pay credit card, debit card, एकीकृत भुगतान इंटरफेस और अंतर्राष्ट्रीय कार्ड जैसे भुगतान विकल्प प्रदान करता है। तो इसमें ऑप्शन फोर्थ क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, केंद्र सरकार ने जमात ए इस्लामी जम्मू कश्मीर पर कितने वर्ष का प्रतिबंध लगाया है? तो देखिए पाँच वर्ष का प्रतिबंध लगाया है। केंद्र सरकार ने जमात ए इस्लामी जम्मू और कश्मीर पर पाँच वर्ष का प्रतिबंध लगाया है। जमात ए इस्लामी आतंकी संगठनों के साथ में संपर्क में है और जम्मू कश्मीर तथा अन्य जगहों पर उग्रवाद और आतंकवाद का समर्थन कर रहा है। जम्मू कश्मीर पुलिस राज्य के द्वारा इस समूह के लगभग सौ कैडरों को गिरफ्तार करने के कुछ दिन बाद ही एक अधिसूचना जारी की गई थी। तो पाँच वर्ष का प्रतिबंध इसके ऊपर लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है कि इस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सम्मान निधि योजना की घोषणा की है। तो देखिए हरियाणा सरकार के द्वारा की गई है। हरियाणा सरकार ने मुख्यमंत्री परिवार सम्मान निधि योजना की घोषणा की है। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर हैं। मनोहर लाल खट्टर हैं जिनकी तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं। चंडीगढ़ के मुख्यमंत्री परिवार सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है। राज्य के पाँच एकड़ तक की भूमि के कृषि करने वाले जो किसान हैं उनको और पंद्रह हजार रुपये की प्रतिमाह है से कम आय वाले जो परिवार हैं उनको इस योजना का लाभ मिलेगा। केंद्र सरकार के द्वारा जो छः हजार रुपये की धनराशि प्रदान की जाएगी वो अलग से प्रदान की जाएगी। ये जो योजना है वो छः हजार रुपये वार्षिक धनराशि प्रदान करेगी। प्रत्येक परिवार को सदस्य से नामित करना होगा जिससे यह धनराशि प्रदान की जाएगी। इस योजना के लाभार्थियों की बात करें तो दो श्रेणी के अंतर्गत इनको लाभार्थियों को दिया जाएगा, अठारह से लेकर चालीस वर्ष तक और चालीस से लेकर साठ वर्ष तक की इस योजना के अंतर्गत इनको लाभ दिया जाएगा। तो हरियाणा सरकार के द्वारा इसको लागू करने का कार्य किया गया है। नेक्स्ट आपको दे रखा है अमेरिकी अभिनेता जिनका हाल ही में निधन हो गया उनका नाम आपको बताना है। तो देखिए ल्यूक पेरी इनका नाम है।
बावन साल की उम्र के अंतर्गत अमेरिका की कैलिफोर्निया के अंतर्गत इनका निधन हो गया। वर्ष 1990 से लेकर 1995 और फिर वर्ष उन्नीस सौ अठानवे से लेकर वर्ष 2000 तक उन्होंने एक टीवी श्रृंखला जो बेवली हिल्स नब्बे दो सौ दस है उसके डायलन मैकी की भूमिका के लिए किशोरों के आदर्श बन गए थे। वर्ष 2017 में अपनी मृत्यु तक पेरी ने सी डब्ल्यू श्रृंखला रिवेलडेल में आर्ची के पिता और फ्रेडरिक फ्रेड एंड्रयूज का किरदार इन्होंने निभाया है। तो ल्यूक पेरी क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, वियतनाम में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया है? तो देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रणय कुमार वर्मा को नियुक्त किया है। विदेश मंत्रालय ने प्रणय कुमार वर्मा जो कि भारतीय विदेश सेवा अधिकारी हैं 1994 कैडर के, उनको वियतनाम गणराज्य के अंतर्गत भारत का राजदूत नियुक्त किया है। वर्तमान में जो वर्मा है वो विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में कार्यरत हैं। देखिए राजदूत जो होता है वो आमतौर पर एक अन्य संप्रभुत्व जो राज्य है उसमें अपनी सरकार के निवासी प्रतिनिधि के रूप में प्रमाणित होना होता है, जो एक विशेष और प्राय अस्थायी राजनयिक कार्य के लिए नियुक्त होता है। तो प्रणय कुमार वर्मा है जिनको वियतनाम में भारत का राजदूत नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, रूस ने किस देश के साथ में मध्यम दूरी की परमाणु संधि को समाप्त किया है? तो देखिए अमेरिका के साथ में समाप्त किया है। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, जिनकी तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं, उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ में एक शीत युद्ध काल की परमाणु हथियार नियंत्रण संधि में देश की सहभागिता को आधिकारिक तौर के ऊपर समाप्त कर दिया है। जो पुतिन है वो वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी के अंतर्गत यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में हुई आईएनएफ संधि, आईएनएफ का मतलब होता है इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेज, से रूस से बाहर होने के आदेश के ऊपर हस्ताक्षर किए हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा संधि के तहत अपने दायित्वों के उल्लंघन के बाद में यह कदम उठाया गया है। तो अमेरिका से ये संधि है वो समाप्त की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, तमिलनाडु सरकार ने किस बैंक को सर्वश्रेष्ठ बैंक का पुरस्कार प्रदान किया है? तो इंडियन बैंक को सर्वश्रेष्ठ बैंक का पुरस्कार तमिलनाडु सरकार के द्वारा दिया गया है। ये जो पुरस्कार है वो उन मानदंडों के ऊपर आधारित था जिनसे बैंक महिला स्वयं सहायता समूहों की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। राज्य के जो मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं उन्होंने बैंक के कार्यकारी निदेशक एम के भट्टाचार्य को सलेम में आयोजित एक समारोह के अंतर्गत पुरस्कार प्रदान किया था। तो इंडियन बैंक क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, ASSOCHAM non life insurer of the year award 2019 किसने जीता है? तो भारतीय एक्सा जनरल ने जीता है। भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस को गैर जीवन बीमा के क्षेत्र में अपनी उत्कृष्टता और योगदान के लिए ASSOCHAM non life insurer of the year award 2019 से सम्मानित किया है। ये जो पुरस्कार है वो वार्षिक रूप से बीमा उद्योग में प्रभु प्रभुत्व, उत्कृष्टता और योगदान के लिए सम्मानित करता है। ऑप्शन थर्ड क्या होगा इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, डीआरडीओ के अध्यक्ष जिसने मिसाइल सिस्टम हासिल किया है, तो देखिए उनका नाम क्या है, सतीश रेड्डी है। सतीश रेड्डी इसका राइट आंसर होगा। डीआरडीओ के अध्यक्ष सतीश रेड्डी, उनको American Institute of Aeronautics and Astronautics ने वर्ष 2019 में मिसाइल सिस्टम अवार्ड का सह विजेता चुना है। American Institute of Aeronautics and Astronautics ने सतीश रेड्डी को डीआरडीओ के अध्यक्ष और भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग के सचिव, उनको 2019 में मिसाइल सिस्टम अवार्ड से सह विजेता के रूप में चुना गया है। तो ऑप्शन सेकंड क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सतीश रेड्डी 40 वर्षों में अमेरिका के बाहर यह पुरस्कार हासिल करने वाले पहले व्यक्ति बने हैं। तो देखिए दोस्तों, 6 मार्च 2019 से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बने हैं सभी के बारे में अपने बात की है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर। वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for listening, God bless you all, take care, bye bye.